नमस्कार, मैं हूं प्रीति सिंह और आप देख रहे हैं INN24। रुक करते हैं खबरों की तरफ। बीजेपी विधायक नितेश राणे ने 1 सितंबर को अहमदनगर में हुई एक रैली में मुस्लिम समुदाय को लेकर विवादित बयान दिया है, जिसके चलते धार्मिक और सामाजिक भावनाओं को ठेस पहुंची है। जिसके बाद अहमदनगर में विभिन्न तरीकों से नितेश राणे के खिलाफ मुस्लिम समुदाय ने विरोध जताया है। बहुत से मुस्लिम युवाओं ने सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल कर नितेश राणे को धमकी भी दे डाली। उसी के पृष्ठभूमि में जलगांव जामोद में समाजवादी पार्टी की ओर से कड़ा विरोध जताया गया है। समाजवादी पार्टी के शहर अध्यक्ष सैयद नफीस सैयद शफी और तालुका अध्यक्ष शेख मुश्ताक शेख रऊफ ने अपने बयान में नितेश राणे के खिलाफ सख्त आपराधिक कार्रवाई करने की मांग की है। बयान के मुताबिक नितेश राणे ने अपने भाषण में कहा है कि अगर मुस्लिम समुदाय ने हमारे रामगिरी महाराज को कुछ भी कहा तो हम मस्जिद में घुसकर उन्हें मारेंगे। इस बयान से मुस्लिम समुदाय की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचने की बात कही जा रही है। समाजवादी पार्टी ने नितेश राणे के बेबुनियाद बयान की कड़ी निंदा की है और उनके खिलाफ आपराधिक कार्रवाई और उन्हें विधायक पद से तत्काल निलंबित करने की मांग भी की है। बयान में यह भी कहा गया है कि नितेश राणे के बयान से राज्य में सामाजिक सौहार्द को खतरा पैदा हो गया है, इसलिए उनके खिलाफ तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए।